Hello friends, my name is Neeraj Sharma, verified educator on Unacademy. आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Unacademy Learning App पे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मिक्स डिज़ाइन। कुछ स्टूडेंट्सों को इसके अंदर प्रॉब्लम आती है मिक्स डिज़ाइन को करने में, ओके, क्योंकि काफ़ी इजी टॉपिक है फिर भी इसमें प्रॉब्लम आती है, वो इसलिए क्योंकि इसके कुछ फंडामेंटल्स हैं जो मिक्स डिज़ाइन को करने से पहले आपके क्लियर होने चाहिए। तो पहले हम उस फंडामेंटल्स के बारे में बात करेंगे, फिर हम बात करेंगे मिक्स डिज़ाइन के कुछ क्वेश्चंस करेंगे, जिससे क्या होगा आपके फंडामेंटल्स क्लियर हो जाएंगे मिक्स डिज़ाइन के। ओके, तो please rate recommend my lesson और ऑल्सो सब्सक्राइब यूट्यूब चैनल। तो स्टार्ट करते हैं हम हमारा जो आज का टॉपिक है mix design. Target audience is R I E S, GATE aspirant, S S C J E aspirants, R R B, university exam, state level exam aspirant students. This is about me. और आपको मेरा लेसन्स कैसे लग रहा है मुझे ज़रूर बताएं, रेटिव रिकमेंड जरूर करें लेसन्स को। ओके, तो जो हमारे मिक्स डिज़ाइन है, जो हमारे डिज़ाइन है, सबसे पहले तो हम हमारी मिक्स की बात करते हैं, मिक्स डिज़ाइन की बात हम बाद में करेंगे। जो हमारा मिक्स है, कॉन्क्रीट मिक्सचर है, वो दो तरह का होता है। पहला होता है नॉमिनल मिक्स और डिज़ाइन मिक्स। ठीक है, नॉमिनल मिक्स क्या होता है? I S code ने जो नॉर्मली यूज़ होता है, छोटे घर बनते हैं जो single storey, double storey, triple storey, तो इसके लिए एक अलग से कैटेगरी बनाई नॉमिनल मिक्स, जहाँ पर छोटे मोटे काम के लिए ऐसा नहीं कि हम ग्रेडिंग करेंगे, जिससे क्या होता है कि जो आ, जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगी छोटे मोटे कामों के लिए। ओके, उसके लिए पूरा प्लांट सेटअप करना पड़ेगा। तो इससे बचने के लिए एक नॉमिनल मिक्स इंट्रोड्यूस किया गया, जिसमें क्या होता है कि एम फाइव से लेके एम ट्वेंटी तक की जितने भी मिक्स हैं वो सब यूज़ में आते हैं। वो नॉमिनली हम मिक्स करते हैं, ठीक है। एक उसको वॉल्यूमेट्रिक, जो मैंने बताया था बैचिंग पढ़ाई थी जब आपको, तो वॉल्यूम बैचिंग और वेट बैचिंग यूज़ करी थी हमने। तो जो वॉल्यूम बैचिंग हम यूज़ करते हैं वो नॉमिनल मिक्स के अंदर करते हैं, और जो वेट बैचिंग यूज़ करते हैं वो डिज़ाइन मिक्स के अंदर करते हैं। ठीक है, तो हम इसको इस तरह से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो नॉमिनल मिक्स होता क्या है, एम फाइव से लेकर एम ट्वेंटी तक के जितने भी मिक्स डिजाइन है हम उसको इस कैटेगरी के अंदर करते हैं, नॉमिनल मिक्स के अंदर। ओके, तो वो कैटेगरी होती क्या है कि एम यदि फाइव में बात कर रहा हूँ, एम फाइव की मैं बात कर रहा हूँ, तो एम यहाँ पर क्या है मिक्स, और फाइव क्या कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ है इसकी। वन फाइव टेन का हम रेशियो यूज करते हैं, जहाँ पर वन है सीमेंट, फाइव है सैंड या फिर हम क्या बोल सकते हैं फाइन एग्रीगेट, और टेन है हमारा कोर्स एग्रीगेट। ओके, जिसके अंदर हम सिक्सटी लीटर वाटर यूज लेते हैं। ठीक है, तो ये मेरे को क्या मिल गया, एक पर्टिकुलर फॉर्मूला मिल गया। ठीक है, एक पर्टिकुलर फॉर्मूला मिल गया कि भाई मुझे यदि M twenty five sorry M twenty बनाना है मुझे, ठीक है, यदि मुझे एम ट्वेंटी बनाना है तो एक, डेढ़ और तीन का रेशियो बनाऊंगा और उसमें तीस लीटर पानी डालूंगा तो मुझे एक एम ट्वेंटी बन जाएगा, जिसके अंदर मेरा एक होगा सीमेंट, डेढ़ होगा सैंड या फिर फाइन एग्रीगेट बोल सकता हूँ मैं, और तीन होगा मेरा कोर्स एग्रीगेट, और उसमें तीन तीस लीटर पानी मिलाया मैंने तो मुझे क्या मिल गया, एम ट्वेंटी मिल गया। तो मेरे को जो कोड है उसने एक फिक्स फॉर्मूला बना के दिया है नॉमिनल मिक्स के लिए एम ट्वेंटी तक के लिए।
ठीक है, तो ये मेरा क्या कहलाता है, नॉमिनल मिक्स कहलाता है, जिसके अंदर सब चीज़ फिक्स होती है कि एक पार्ट मेरा रहेगा सीमेंट का, तीन पार्ट रहेगा मेरा सैंड का और छः पार्ट रहेंगे मेरे एग्रीगेट के, और चौंतीस लीटर में इसके अंदर पानी डालूंगा तो मेरे को एम टेन का मिक्सचर मिल जाएगा। ओके, now मैं बात करता हूँ कि volumetric ratio suggested for the cement concrete without considering the quality of the material to be used is called nominal mix. मैंने जैसा कि आपको बताया कि इसके अंदर नॉमिनल मिक्सचर यूज करते हैं, ठीक है, वॉल्यूमेट्रिक रेशियो इसके अंदर यूज करते हैं without the considering of the quality. इसमें क्वालिटी पे बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है क्योंकि ये छोटे मोटे कामों के लिए ही यूज में आता है। Nominal mix are generally used for the minor R C C work. जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो माइनर RCC वर्क होते हैं उसके अंदर ये यूज में आते हैं। ओके, now मैं बात करता हूँ डिजाइन मिक्स की। डिजाइन मिक्स होता क्या है? Design mix is the design proportion of the different material in ratio of the weight so that design is strength shall be obtained at site. तो क्या होता है डिजाइन मिक्स, इसके अंदर हम वेट बैचिंग यूज करते हैं। उसके अंदर हम क्या वेट यूज कर रहे थे, वॉल्यूम बैचिंग यूज कर रहे थे। डिजाइन मिक्स के अंदर हम वेट बैचिंग यूज करते हैं, जिससे क्या है कि हमें मैक्सिमम ऑप्टिमम जो हमारी स्ट्रेंथ है वो प्राप्त हो सके। ओके, कुछ फंडामेंटल्स हैं, मैं आपको बता रहा था कि कुछ फंडामेंटल्स से पहले हम उसको डिस्कस करेंगे, उसके बाद ही हम डिजाइन मिक्स के बारे में पढ़ेंगे। तो वाटर सीमेंट रेशियो आपको पता होना चाहिए कि वाटर सीमेंट रेशियो होता क्या है। Weight of water upon weight of cement क्या कहलाता है, वाटर सीमेंट रेशियो कहलाता है। ओके, यदि मैं वेट ऑफ वाटर को वेट ऑफ सीमेंट से डिवाइडेड करूंगा तो वाटर सीमेंट रेशियो होगा। एक टर्मिनोलॉजी होती है बल्क डेंसिटी, जो आपने सॉइल मैकेनिक्स के अंदर पढ़ी होगी, जिसको मैं रो बी से डिनोट करता हूँ। ओके, तो बल्क डेंसिटी क्या होती है, वेट ऑफ टोटल, टोटल जो हमारा स्ट्रक्चर, जो हमारा पार्टिकल है, जो भी मेरे पास मटेरियल है, तो total weight upon volume of total solid. ठीक है, total weight upon volume of total solid क्या कहलाएगा मेरा, बल्क डेंसिटी कहलाएगा। और डेंसिटी सॉलिड क्या कहलाएगी मेरी, जो सॉलिड की डेंसिटी क्या कहलाएगी, वो कहलाएगी weight of solid, weight of solid upon weight of volume of solid. ठीक है, वेट अपॉन वॉल्यूम क्या होता है, डेंसिटी होती है। ठीक है, सॉलिड के लिए होगा weight of solid upon volume of solid. ठीक है, नॉर्मली हम यदि बात करें तो रो क्या होता है हमारी डेंसिटी, डेंसिटी क्या बोलता है, वेट अपॉन वॉल्यूम। यदि हम सॉलिड की बात करें, जो रो सॉलिड की बात करें तो weight of solid upon volume of solid, ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए। अच्छा, हम एक पढ़ते थे, या आपने यदि थोड़ा बहुत पढ़ा होगा हम सॉइल मैकेनिक्स, ठीक है, मैंने मेरा लेसन भी बनाया, तो इस तरह से हम एक थ्री फेज डायग्राम पढ़ते थे। ठीक है, तो मैंने इसके अंदर क्या किया, वाटर एलिमिनेट कर दिया तो ये टू फेज हो गया। ठीक है, अब इसके अंदर सिर्फ एक सॉलिड है और एयर है। ठीक है, यदि मैं इसको टोटल इसकी वॉल्यूम की बात करूँ तो क्या कहलाएगा, वीटी कहलाएगा, मतलब टोटल वॉल्यूम कहलाएगा। सिर्फ इतने की बात करूँ, इसके अंदर यदि इसका वेट करूँ तो एयर का कोई वेट नहीं होता, एयर का वेट क्या होता है, जीरो। तो मैं इस टोटल मेंबर की मैं बात करूँ तो इसके अंदर जो वेट होगा, इसका जो टोटल वेट होगा वो वेट ऑफ सॉलिड होगा।
ठीक है, क्योंकि वेट ऑफ एयर क्या होता है मेरा, जीरो होता है, और ये मेरा वॉल्यूम ऑफ सॉलिड हो जाएगा और ये वॉल्यूम ऑफ एयर हो जाएगा, ठीक है। इतनी चीज़ आपको समझ में आ रही है। स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होता है, rho of solid. Specific gravity क्या होता है, rho of solid upon rho of water, मतलब किसी भी मटेरियल का रो या फिर डेंसिटी अपॉन वाटर की डेंसिटी क्या होती है, मेरी स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है। ओके, यदि मैं स्पेसिफिक ग्रेविटी मुझे क्वेश्चन में दे रखी है और यदि मैं इसको हज़ार से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, यदि मुझे स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखी है और उसको यदि मैं हज़ार से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो मुझे क्या मिल जाती है, डेंसिटी मिल जाती है। तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ये परिभाषाएं आपको याद होनी चाहिए, ये फॉर्मूले आपको रटे होने चाहिए, तब जाके हम क्या करेंगे, मिक्स डिजाइन कर पाएंगे। अब मिक्स डिजाइन का जो एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, सिर्फ एक ही फॉर्मूला लिखाऊंगा, इससे अपन क्वेश्चन कर लेंगे सारे। ये फॉर्मूला है मेरा मिक्स डिजाइन का, ये आपको याद होना चाहिए। Weight of water upon density of water plus weight of cement upon density of cement solid की, ठीक है, plus weight of fine aggregate upon weight of density of fine aggregate solid, ठीक है, ये सॉलिड है, ये सॉलिड है, plus weight of coarse aggregate upon density of coarse aggregate, ये भी सॉलिड है, प्लस वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कहीं भी वॉइड नहीं आया और हमको पता है कि कंक्रीट में कुछ ना कुछ तो वॉइड, मतलब हम ऐसा मान के चलते हैं कि एक परसेंट तो वॉइड होता ही है, तो इसको हम अलग से ऐड कर देते हैं। Volume of voids is equal to one, मतलब हम एक मीटर क्यूब की बात करते हैं तो। ओके, तो एक क्वेश्चन है जो राजस्थान डब्ल्यू आर डी के अंदर पूछा गया है सन दो हज़ार पंद्रह के अंदर। ओके, तो एक क्वेश्चन हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे।
तो हमारा क्वेश्चन है, a cement content in a mix design is three seventy eight kilogram water content. ठीक है, एक सीमेंट कंटेंट जिसके अंदर क्या है मेरे पास मिक्स डिजाइन के अंदर three seventy eight water content is one seventy kilogram. कितना है cement? Three seventy eight kilogram, water content है one seventy kilogram and sand is thirty percent of the total aggregate और the interrupted air is one percent. Interrupted air मेरी कितनी है? वन परसेंट है। Specific gravity of the cement is three point one five. Specific gravity दे रखी है मुझे सीमेंट की। Specific gravity of the coarse aggregate दे रखा है मुझे two point seven zero. Specific gravity of the fine aggregate दे रखा है मुझे two point six zero and respectively. Then find the weight of the fine aggregate. मुझे फाइन एग्रीगेट का वेट निकालना है, ठीक है। मुझे पता है मेरा जो फॉर्मूला है, सबसे पहले मैं मेरा फॉर्मूला लिखता हूँ, ठीक है। ये मेरा फॉर्मूला है, इसके अंदर मुझे ये दे रखा है, ये दे रखा है और ये चीज़ दे रखी है, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने पुट कर दी, ओके, तीनों चीज़ें मैंने पुट कर दी। कैसे कि मैंने वेट क्या दे रखा है मुझे वन सेवेंटी दे रखा है वाटर का, वाटर का वेट अपॉन डेंसिटी लिखनी है मुझे। वाटर का वेट दे रखा है कितना, वन सेवेंटी, और डेंसिटी मुझे पता है उसकी हज़ार होती है वाटर की, ठीक है। Now cement का वेट कितना दे रखा है मुझे थ्री सेवेंटी एट, ठीक है, इस जगह से अपॉन जो इसकी डेंसिटी है। डेंसिटी कैसे निकालेंगे, जो मैंने बता रखा था आपको specific gravity multiplied by one thousand. तो सीमेंट की स्पेसिफिक ग्रेविटी मुझे थ्री पॉइंट वन फाइव दे रखी है, उसको यदि मैं मल्टीप्लाई करता हूँ वन थाउजेंड के साथ तो मेरा क्या आता है three one five zero, okay. Plus coarse aggregate और फाइन एग्रीगेट का मुझे वेट नहीं दे रखा है, इसलिए मैंने उसको यहाँ पर नहीं लिखा है, इसकी जगह मैंने ब्लैंक छोड़ दिया, प्लस वन लिख दिया मुझे one percent interrupted air is equal to one, मतलब वन मीटर क्यूब। Now मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो ये कितना हो जाता है, Point one seven zero plus point one two plus zero point zero zero one, इनको यदि मैं ऐड करता हूँ तीनों को तो ये कितना हो जाता है point zero three zero. Okay, कितना बचा अब जीरो पॉइंट सेवन जीरो बचा। अब मुझे पता है इसके अंदर बोल रखा है कि जो सैंड है, ठीक है, जो सैंड है वो कितना है thirty percent of the total aggregate. Total aggregate कितना बचा थर्टी, ये हो गया, बचा कितना सेवेंटी, तो सेवेंटी का थर्टी परसेंट कितना हुआ जीरो पॉइंट टू वन, ये मेरा क्या हो गया सैंड हो गया। तो यहाँ से मेरी सैंड की वैल्यू निकल गई जीरो पॉइंट टू वन और पॉइंट फोर नाइन मेरी निकल गई कोर्स एग्रीगेट की वैल्यू। Now मैं निकाल सकता हूँ आसानी से, मेरे को दे रखा है यहाँ पर जो फाइन एग्रीगेट है वही मेरी सैंड होती है, तो फाइन एग्रीगेट क्या दे रखी है मुझे टू पॉइंट सिक्स जीरो, तो मैं इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ किससे, मैं इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ डेंसिटी से, वाटर की डेंसिटी से, तो मेरे को क्या मिल जाएगा इसकी रो मिल जाएगा, मतलब डेंसिटी मिल जाएगी। तो दो सौ साठ मतलब two point six zero into one thousand कितना मिल जाएगा मुझे छब्बीस सौ इंटू क्या बल्क डेंसिटी, ठीक है जीरो पॉइंट वन टू, तो मुझे क्या मिल जाएगा इसका वेट मिल जाएगा। तो यहाँ से मेरा वेट कितना आ गया फाइव फोर सिक्स। तो ये मेरा क्वेश्चन हो गया। नाउ दूसरे क्वेश्चन की मैं बात करता हूँ, find the quantity of the cement sand coarse aggregate in one metre cube concrete. One metre cube concrete के अंदर मुझे cement sand aggregate find out करनी है for a mix proportion of one raise to one point one five raise to two point five. Okay, थोड़ा और लग रहा होगा देखने में, ठीक है, तो ये प्रोपोर्शंस भी होते हैं मिक्स डिजाइन के अंदर। तो one raise to one point one five raise to two point five by the volume, the water cement ratio required for इस क्या है water cement ratio zero point five six by weight. Bulk density of the cement हमें कितनी दे रखी है पंद्रह सौ kilogram per metre cube. Bulk density of sand मुझे क्या दे रखी है सत्रह सौ अस्सी दे रखी है, और कोर्स एग्रीगेट की क्या दे रखी है बल्क डेंसिटी सोलह सौ पचास kilogram per metre cube. And the volume of the entrapped air कितनी दे रखी है मुझे वॉल्यूम इंटरप्टेड एयर की three percent of the total volume. Now specific gravity of the cement मुझे दे रखी है three point one five, sand की दे रखी है मुझे टू पॉइंट सिक्स फाइव और specific gravity of the coarse aggregate मुझे दे रखी है टू पॉइंट थ्री। ओके, यदि हम नॉमिनल मिक्स की बात करें तो हम कैसे निकाल लेते थे, इसका सम करते थे, ठीक है, इनका तीनों का मैंने सम किया तो वन अपॉन, यदि मैं सीमेंट निकाल रहा था वन अपॉन इसका sum into one point five four, जो मैं क्या करता था एक फैक्टर लेता था one point five four multiplied by जो मेरे को बल्क डेंसिटी दे रखी है वो, ठीक है, ये हमारा निकलता था नॉमिनल मिक्स में। तो ये गलती यहाँ पर नहीं करनी है, ये हम डिजाइन मिक्स की बात कर रहे हैं जो एम ट्वेंटी से ऊपर आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले रो ऑफ डेंसिटी क्या दे रखी है मुझे, बल्क डेंसिटी क्या दे रखी है पंद्रह सौ kilogram per metre cube, sand की दे रखी है सत्रह सौ अस्सी और एग्रीगेट की मुझे दे रखी है कितनी सोलह सौ पचास। ओके, now मेरे को पता है कि यदि मैं इसको x से मल्टीप्लाई करूँ, ये कोई फैक्टर है, सपोज ये हो सकता है कि two ratio two point three zero raise to five के फैक्टर कर रखा हो, जिसको अपन क्या कर सकते हैं नॉर्मलाइज कर सकते हैं। यदि नॉर्मलाइज करेंगे two ratio two point three zero ratio five को, यदि हम उसको काटे कॉमन लेके तो one ratio one point five ratio two point five में मिल सकता है, ठीक है। तो इस तरह से हो सकता है किसी ना किसी फैक्टर का ये सिंप्लीफिकेशन हो, इसलिए मैं आगे इसको किससे करता हूँ एक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, जिससे क्या है कि मैं एक्स की वैल्यू निकालूंगा तो आसानी से मैं किसी भी फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता हूँ इसको आगे। ओके, तो मैं इसको एक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो we x क्या हो जाएगा मेरा, मतलब वॉल्यूम क्या हो जाएगा, x metre cube. X metre cube क्यों, वन है ये और वन को एक्स से करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये एक्स मीटर क्यूब आ जाएगा। सैंड के लिए one point one five metre cube और जो हमारे पास कोर्स एग्रीगेट है उसके लिए क्या हो जाएगा, two point five metre cube, ठीक है। वेट ऑफ सीमेंट क्या हो जाएगा, पंद्रह सौ। वेट कैसे निकालूंगा मैं, बल्क डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, तो पंद्रह सौ इंटू एक्स किलोग्राम, ठीक है, तो पंद्रह सौ इंटू एक्स किलोग्राम हो जाएगा ये। वेट ऑफ सैंड कैसे निकालूंगा मैं, सत्रह सौ अस्सी into one point one five x. Now मैं बात करता हूँ कोर्स एग्रीगेट की, तो वो कैसे निकलेगा, सोलह सौ पचास into two point five x, ठीक है। वाटर सीमेंट रेशियो मुझे क्या दे रखा है, जीरो पॉइंट फाइव सिक्स। मैंने बताया था आपको वाटर सीमेंट रेशियो का formula, weight of water upon weight of cement, ठीक है। तो यहाँ से मुझे वेट ऑफ सीमेंट दे ही रखा है और इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा weight of water cement ratio से, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, वेट ऑफ वाटर आ जाएगा। तो यहाँ से मैं वेट ऑफ वाटर कैसे निकालूंगा, मेरे पास इसकी वैल्यू है, कहाँ से निकालूंगा मैं इसकी वैल्यू, यहाँ से, सॉरी यहाँ से वेट ऑफ सीमेंट, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, वेट ऑफ वाटर आ जाएगा, ठीक है। अब मेरे पास सारी चीज़ें वेट ऑफ वाटर है, वेट ऑफ सीमेंट है, वेट ऑफ कोर्स एग्रीगेट है, वेट ऑफ सैंड है, तो मैं इसको क्या करता हूँ, फॉर्मूले में पुटअप कर देता हूँ। इसको मैं फॉर्मूले में पुटअप करूँगा तो यहाँ से मेरे पास एक्स की वैल्यू निकल जाएगी, x is equal to zero point two five, okay. मेरे पास यहाँ से एक्स की वैल्यू निकल गई। अब मैं एक्स की वैल्यू को क्या करता हूँ, मैं इसको किलोग्राम में चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। एक्स की वैल्यू आ ही गई मेरे पास, बल्क डेंसिटी मेरे पास है ही, ठीक है। तो वाटर सीमेंट का रेशियो कैसे निकल जाएगा, zero point five six into पंद्रह सौ into zero point two five, पंद्रह सौ into zero point two five क्या किया है मैंने, क्योंकि वेट ऑफ सीमेंट क्या था यहाँ पे, पंद्रह सौ इंटू एक्स किलोग्राम, तो पंद्रह सौ into zero point two five, यहाँ पर पंद्रह सौ मतलब वन पॉइंट वन फाइव, पंद्रह सौ इंटू टू पॉइंट फाइव किया तो मैंने क्या है यहाँ पे, अच्छा यहाँ पर छोटी सी मिस्टेक हो गई, ये वाटर का है ना, तो वाटर के लिए हमने यहाँ पर निकाला था, इस फॉर्मूले के अंदर सिर्फ हमको एक्स की वैल्यू रखनी है, इस फॉर्मूले में हमने एक्स की वैल्यू रखी थी, हमारे पास ये आ गया, ठीक है। ना मैं बात करता हूँ इस फॉर्मूले में सिर्फ हमको एक्स की वैल्यू पुट करनी है और हमारे पास वेट आ जाएगा, तो हमने एक्स की वैल्यू पुट करी, हमारे पास वेट आ गया। तो ये था हमारा मिक्स डिजाइन, ओके। तो सही लग रहा है आपको मेरे लेसन्स, मेरे को ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है। यदि कहीं भी डाउट आ रहा है, यदि नहीं समझ में आया तो मुझे बताएं, ठीक है। इसको वापस रिकॉर्ड कर लेंगे। Thank you so much.